कृष्ण जन्मभूमि मुख्य पक्षकार Manish yadav इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और इन्हीं से जानते हैं, क्योंकि लोकसभा चुनाव के पहले चरण की वोटिंग हो गई है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ये वोटिंग हुई है, वोट परसेंटेज बेहद कम गया है। ऐसे में जो यूपी में है यादवों को लामबंद करने की जो जिम्मेवारी है वो काफ़ी हद तक राम मंदिर बनने के बाद जो Manish yadav हैं बड़े मुखर हैं और सरकार के साथ कदम ताल मिलाते हुए जो यादव वोट बैंक है उसमें सेंधमारी करने का काम कर रहे हैं। Manish yadav जी, ये बताइए कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में पहले चरण की वोटिंग हो गई, वोटिंग परसेंटेज बेहद कम है और क्या वजह रही, और साथ ही यादव वोट बैंक जो है उसमें कितनी सेंधमारी कर पाएंगे?
देखिए, यादव वोट बैंक की अगर बात होगी तो भाई यादव लैंड का चुनाव दूसरे चरण से शुरू हो रहा है। यादव पूर्ण रूप से भारतीय जनता पार्टी के साथ रहेगा इस बार, और पश्चिमी उत्तर प्रदेश की 8 में 7 सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत रही है। एक सीट पे हमारी फाइट है मुरादाबाद पे, वो भी हम लोग जीत लेंगे। और यादवों की मैं विश्वास दिला रहा हूँ, यादव भारतीय जनता पार्टी के साथ ही रहेगा 24 के चुनाव में, कहीं यादव छटकने वाला नहीं है। इस बार जो सीट हम कभी नहीं जीतते हैं मैनपुरी, वो भी हम लोग बड़े मार्जिन से जीतेंगे।
जानकार कह रहे हैं कि बूथ प्रमुख और पन्ना प्रमुख जो बनाए गए थे वो बाहर निकले ही नहीं, वो किसी काम नहीं आए, इसीलिए वोट परसेंटेज कम पड़ा है और जो वोट परसेंटेज कम पड़ा है वो सत्ता पक्ष को उसका खामियाजा शायद भुगतना पड़े।
देखिए, हमारा एक एक कार्यकर्ता पार्टी नेतृत्व के आदेश पे बूथ पे पोलिंग पे एकदम डटा रहा है। और इस बार पार्टी ने नारा दिया था एक बूथ 10 यूथ, तो 10 के 10 यूथ डटे रहे हैं। इतनी गर्मी में, मौसम खराब होने के बावजूद, धूप सबके बावजूद लोग हमारे लगे रहे। ये एक गठबंधन ठगबंधन के लोगों ने नारा दिया कि पन्ना प्रमुख लोग बाहर नहीं आए, ये सब फर्जी अफवाह है। एक एक कार्यकर्ता, आज पूरे विश्व की सबसे बड़ी पार्टी ऐसे भारतीय जनता पार्टी नहीं बन गई। संगठन में हमारे यहाँ एक नियम होता है कि एक जब चुनाव होता है तो संगठन के नेता कई जगह पे लगाए जाते हैं, तो एक एक बूथ अध्यक्ष बूथ पे था। ये सब भ्रम है, कहीं कोई ऐसा नहीं था कि कोई घर पे रहा हो।
अच्छा, ऐसी क्या नाराजगी रही कि आपने सपा से नाता तोड़ा और ठीक लोकसभा चुनाव के पहले खुल करके आप मैदान में आ गए और मध्य प्रदेश के जो CM हैं, अभी आपने यादव महाकुंभ कराया था, इतना बड़ा सैलाब उमड़ा था उसमें कराया था आपने, तो ये क्या संदेश देने की कोशिश थी ठीक चुनाव से पहले, और जो संदेश जा रहा है वो किस हद तक जा रहा है, आपको क्या लग रहा है, क्या धरातल पर देख रहे हैं आप?
देखिए Manish yadav, मैं अपना एक वसूल बताता हूँ। मैं जहाँ रहता हूँ पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ रहता हूँ।
जब Samajwadi party में जब तक रहा पूरी ईमानदारी निष्ठा के साथ रहा, लेकिन Samajwadi party की नीतियों से इतना आहत हुए लोग, मैं ही नहीं हजारों लोग वहां से हटे हैं। कारण है, आप देखिए उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव में 4 यादवों को टिकट Samajwadi party ने दिया है। आप बताइए वो चारों यादव कौन है? Akhilesh Yadav की पत्नी डिम्पल यादव, भाई धर्मेंद्र यादव, भाई अक्षय यादव, भाई आदित्य यादव। और बचा खुचा जो रहेगा चाचा भतीजे झोला लेके चले जाएंगे। बाकी यादव कहाँ जाएगा? बाकी यादव झंडा उठाएगा, डंडा उठाएगा, मुकदमे लिखवाएगा, जेल जाएगा। किस लिए? तो जो काम अब हुआ है, उत्तर प्रदेश के यादवों को बहुत पहले निर्णय ले लेना चाहिए था। और जो 3 मार्च को यादव महाकुंभ लखनऊ में आयोजित हुआ, तो मोहन यादव जी के नेतृत्व में, माननीय ब्रजेश पाठक जी के नेतृत्व में यादव बहुत तेजी से भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ा है। आप इसका असर उत्तर प्रदेश में जो लोकसभा चुनाव देश में चला, उत्तर प्रदेश की 80 की 80 सीटों पर देख लीजिएगा, 80 की 80 लोकसभा सीटें हम लोग जीतेंगे और यादव लैंड की कोई भी ऐसी सीट नहीं छूटेगी जो हम लोग ना जीतें, और सारी सीटें भारी बहुमत से जीत रहे हैं हम लोग।
सारी सीटें बहुमत से जीत रहे हैं, सही बात है, लेकिन एक तरफ Manish yadav हैं और दूसरी तरफ और भी भाजपा में यादव के कद्दावर नेता है, मैं नाम क्या कोट करूं आप खुद ही जानते होंगे। तो क्या लग रहा है कि उसमें आप अपनी पैठ पार्टी में किस हद तक बना पाएंगे, क्योंकि यादवों का भी एक जन सैलाब है भाजपा में, तो किस हद तक, किस लेवल तक आप अपने आप को भाजपा में देख रहे हैं कि हम यहाँ तक पहुँच पाएंगे?
Samajwadi party और भारतीय जनता पार्टी में यही फर्क है। सैफई सल्तनत के राजकुमार में और देश की सबसे बड़ी पार्टी, विश्व की सबसे बड़ी पार्टी में आदरणीय मोदी जी के कुशल नेतृत्व में यही अंतर है। वहाँ निर्णय एक व्यक्ति लेता है कि सिर्फ परिवारवाद ही हावी रहेगा, यहाँ निर्णय एक टीम लेती है, एक तैयारी होती है, एक योजना बनती है। जो काम करेगा, जो मेहनत करेगा वो आगे जाएगा, जो काम और मेहनत नहीं करेगा वो अपने घर बैठेगा।
कुछ दिन पहले आपने कहा था ये नकली यादव हैं, इसका क्या मतलब है?
अगर असली यादव होते तो श्री कृष्ण जन्मस्थान की बात कर रहे होते। आज जिन्होंने राम भक्तों पे गोलियां चलवाई, जिनके परिवार में बाप बेटे दोनों मिला के 4 बार मुख्यमंत्री रहे, आज वो अपने आराध्य भगवान श्री कृष्ण की बात नहीं कर पाते, तो उनको यदुवंशी हम कैसे कह सकते हैं? मैं तो बार बार कहता हूं उनके डीएनए में कोई समस्या है। अगर इनके डीएनए में समस्या नहीं है तो आज तक बताएं Akhilesh Yadav कब श्री कृष्ण जन्मस्थान गए अंतिम बार? आज तक Akhilesh Yadav श्री कृष्ण जन्मस्थान नहीं जा पाए। आप बताइए उत्तर प्रदेश में ऐसा कौन सा यदुवंशी होगा जो श्री कृष्ण जन्मस्थान न गया हो? यादवों के आराध्य देव माने जाते हैं और Akhilesh Yadav अपने आप को तो उत्तर प्रदेश में यादवों का नायक कहते हैं, फिर भी भगवान श्री कृष्ण जन्मस्थान नहीं गए। तो इसलिए मैं इनको नकली नहीं तो मैं यादव ही इनको नहीं मानता। मैं बार बार कहता हूँ इनके डीएनए में समस्या है, ये सिर्फ आजम खां और रामपुर जेल तक सीमित है।
तो ये थे Manish yadav. इनका कहना है कि Akhilesh Yadav सिर्फ आजम खान और रामपुर तक सीमित है, अगर असली यादव होते तो राम जन्म कृष्ण जन्मभूमि जरूर जाते। मनोज पांडे, लखनऊ News24।